आप सभी स्टूडेंट्स को मेरा नमस्कार। एम के फिजिकल ट्रेनिंग में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। जैसे कि अभी कोरोना का माहौल चल रहा है, जो काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जो कोरोना की वजह से और ये बारिश का भी मौसम चल रहा है, इस वजह से ग्राउंड में नहीं आ पा रहे हैं। उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मैंने ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करी है। तो जो भी मैं वर्कआउट करा रहा हूँ उसको आपको प्रॉपर करना है। जो स्टार्टिंग जो वर्कआउट है वो आपके जो बॉडी में इंजरीज होती है उनके लिए है, क्योंकि सर्दियों का मौसम है, इसलिए इंजरीज की रिकवरी के लिए भी वर्कआउट करना बहुत ही ज़रूरी है। ये जो एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ इसके अंदर आपको पूरे आपके जो हाथ है उसमें खिंचाव होना चाहिए और कोहनी के नीचे से दूसरे हाथ से इसको प्रेस करेंगे। सेकंड एक्सरसाइज के अंदर आपको अपनी कलाई, दूसरे हाथ की कलाई को पकड़ के और एक तरफ खींचना है और नीचे से पैर क्रॉस रहेंगे और आपकी एडी से लेके आपका जो शोल्डर है उसमें पूरे पार्ट में, बॉडी पार्ट में पूरा खिंचाव होगा और इसको महसूस करना है। जो भी एक्सरसाइज हम करते हैं उस एक्सरसाइज को प्रॉपर फील करना बहुत ही ज़रूरी होता है। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि एक्सरसाइज को करते तो हैं लेकिन उनको पता ही नहीं होता कि वो एक्सरसाइज किस चीज़ में काम कर रही है, कौन से बॉडी पार्ट में वर्क कर रही है, और वो एक सिंपल वे में एक्सरसाइज करते हैं जो कि फिर वो एक्सरसाइज काम ही नहीं करती। अब जो इसके बाद में जो एक्सरसाइज है इसके अंदर आपको अपने घुटने को अपने ऊपर की तरफ उठाना है, चेस्ट के पास लेके जाना है और घुटने का मामूली से नीचे से इसको अपनी तरफ खींचना है। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, बॉडी को पीछे की तरफ खींच देते हैं, घुटना आगे की तरफ खींचा हुआ रहता है और ऐसा लगता है जैसे उसके पता नहीं ज़बरदस्ती कर रहे हो घुटने के साथ में। ऐसा कुछ नहीं करना है। इसको आराम से आप घुटने को थोड़ा सा नीचे से पकड़ेंगे और अपने चेस्ट की तरफ खींचना है, प्रॉपर पूरा खिंचाव महसूस करना है और साथ ही साथ अपने पंजे में भी मूवमेंट करना है, जिससे आपका ये दोनों वर्कआउट एक साथ हो जाएंगे। इसके बाद जो वर्कआउट रहेगा इसके अंदर आपको अपने पंजे को पकड़ना है और पीछे की तरफ खींचना है। काफ़ी बार क्या होता है कि हम घुटना जो हमारा होता है वो दूसरे पैर के घुटने से बाहर की तरफ होता है, तो इससे क्या कि हमारी थाई में प्रॉपर खिंचाव नहीं आएगा। तो जिस पैर को पंजे को हम उठा के रखते हैं उस पैर के घुटने को पीछे की तरफ खींचना है, जिससे थाइज में खिंचाव को महसूस करना है। और इस एक्सरसाइज से कुछ स्टूडेंट्स के अभी इस वक्त में काफ़ी बार मैंने देखा है कि जॉइंट में जो अपर जॉइंट होता है उसमें पेन होता है, तो उसके रिलीफ के लिए एक्सरसाइज बहुत ही बेस्ट एक्सरसाइज है, इसको आपको करना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो होगी इसके अंदर आपको पैर को फोल्ड करना है और बिल्कुल स्ट्रेट ऊपर उठाना है इसको, और ऊपर उठाने में इसके बाद में अपने जो फुट है उसको थोड़ा सा मूवमेंट करना है, थोड़ा सा जिससे आपके जो फुट के भी जो है जॉइंट होता है जिसको हम टखना भी बोलते हैं, इसमें खिंचाव महसूस होगा। और इसमें काफ़ी बार स्टूडेंट्स के क्या लॉन्ग जंप करने से इंजरी हो जाती है, काफ़ी बार पेन वगैरह होता है, तो उसमें काफ़ी रिलीफ मिलेगा आपको और वो इंजरी में रिकवरी भी होगी। तो ये सारी एक्सरसाइज जो मैं भी करवा रहा हूँ, जो आपको बता रहा हूँ, ये बॉडी में जो भी आपकी इंजरीज वगैरह है उसकी रिकवरी के लिए है। तो ये आपको हमेशा जब भी आप वर्कआउट करो उससे पहले करना ज़रूरी है। नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है उसके अंदर आप इसमें क्या करते हैं स्टूडेंट, सीधे खड़े होना है आपको और एक पैर को बाहर की तरफ निकालना है, लेकिन दूसरे पैर को बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं करना। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, नीचे झुकने के लिए दूसरे पैर को पीछे की तरफ मूवमेंट कर लेते हैं, जिससे फिर हम प्रॉपर इस एक्सरसाइज को कर ही नहीं पाते। बिल्कुल सावधान पोजीशन में खड़ा होना है, एक पैर को बाहर की तरफ निकालना है और दूसरे घुटने को फोल्ड करेंगे और हिप्स को पीछे ले जाते हुए आपको झुकना है।
और अपने घुटने से थोड़ा सा ऊपर, घुटने के बिल्कुल ऊपर से नहीं, थोड़ा सा ऊपर थाई के ऊपर प्रेस करेंगे तो पूरे पैर में पीछे काल्फ में पूरा खिंचाव महसूस होगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज है, इसके अंदर आपको कमर पे हाथ रखना है, शोल्डर को घुमा के पीछे तरफ खींचेंगे और चेस्ट को बाहर की तरफ निकालते हुए ऊपर की तरफ देखना है। इसमें भी पूरी बॉडी में खिंचाव महसूस होगा आपको और इसको फील करते हुए एक्सरसाइज को पूरा कंप्लीट करना है। अब हमारा प्रॉपर जो एक्सरसाइज है वो स्टार्ट हो जाएगी। ये थाइज के लिए है, इसमें बिल्कुल सावधान पोजीशन में रहना है, पैरों को शोल्डर से बाहर नहीं खोलना है और उसके बाद में स्ट्रेट जाते हुए नीचे बैठना है। पूरा नीचे भी नहीं जाना और पूरा ऊपर भी नहीं रहना, एक प्रॉपर पोजीशन में रहना है। दूसरा, जो आपके घुटने हैं वो थाइज से, आपके जो पैर का पंजा है उससे बाहर नहीं आएंगे, घुटने उससे पीछे रहेंगे और आपकी बॉडी बिल्कुल सीधी रहेगी ऊपर से। नेक्स्ट जो एक्सरसाइज आप देख रहे हैं, इसके अंदर आप देखना कि जिस तरह से मैं घुटने को प्रेस करके आगे की तरफ खींच रहा हूँ, उस तरह से आपको भी इसको आगे की तरफ प्रेस करना है, पूरा प्रॉपर प्रेस करना है और बॉडी बिल्कुल हाथों को बिल्कुल खींचते हुए बॉडी बिल्कुल ऊपर से सीधी रहेगी। कुछ स्टूडेंट क्या कहते हैं, ऊपर से जैसे अपने चेस्ट वगैरह उनको भी झुका लेते हैं, बिल्कुल पूरा गोडे के ऊपर पूरे बॉडी का प्रेशर दे देते हैं, सिर्फ हाथों को प्रेशर देना है और हाथे हाथों के प्रेशर से ही घुटने को आगे की तरफ इसको प्रेस करना है। और ये जो मूवमेंट होता है ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है। हमारे जो काफ़ी स्टूडेंट मैंने देखा ये मूवमेंट काफ़ी स्टूडेंट से हो ही नहीं पाता, वो घुटना प्रेस हो ही नहीं पाता। तो इसको आप प्रॉपर प्रैक्टिस करनी है। इसकी प्रैक्टिस से आपको रनिंग में भी हेल्प मिलेगी और लॉन्ग जंप में भी हेल्प मिलेगी। ये किस तरह से मिलेगी मैं आपके आगे आने वाले वीडियोस में आपको इस चीज़ के बारे में प्रॉपर बता दूंगा। तो आपको इसको भी प्रॉपर एक्सरसाइज को करना है। इसके बाद में जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो नॉर्मली आपके जो बॉडी को खोल, थोड़े से मॉर्निंग मॉर्निंग में क्या है, बॉडी में जॉइंट सारे खुले हुए नहीं रहते, जब हम मॉर्निंग वर्कआउट करते हैं तो उनके लिए है। इससे आपको प्रॉपर देखो इस तरह से आपके जो काल्फ है उसमें खिंचाव महसूस होगा, इसको महसूस करना और साइड में अपने फुट से साइड में फ्लोर पे इसको अपने हैंड्स को टच करना है। कुछ स्टूडेंट क्या ऊपर से वापस ऊपर चले जाते हैं और एक फ्लो में चल रही है एक्सरसाइज। आप सभी स्टूडेंट अगर इसको ध्यान में देखेंगे तो मेरी कमर की जैसे फ्लेक्सिबल हो रही है उसी तरह से मेरे हैंड्स मूवमेंट कर रहे हैं और पीछे फिर कमर को झुकाना, ज़्यादा पीछे नहीं झुकना, इससे कमर में पेन हो सकता है। नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है उसमें बिल्कुल पंजों के ऊपर चलना आपको। कुछ स्टूडेंट क्या हाफ फुट यूज करते हैं, हाफ फुट यूज नहीं करना, ना फुल फुट यूज करना है, बिल्कुल पंजों के ऊपर चलना है और आपको सीन के अंदर खिंचाव महसूस होना चाहिए, क्योंकि ये जो एक्सरसाइज है, ये दो एक्सरसाइज जो है वो सीन में काफ़ी स्टूडेंट ने देखा गया है कि सीन में काफ़ी पेन रहता है, उनकी सीन की स्ट्रेंथ काफ़ी वीक रहती है, उसको स्ट्रेंथ को डेवलप करने के लिए एक्सरसाइज बताई गई है। तो इसको आप बिल्कुल प्रॉपर पंजों पे चलना है और इस एक्सरसाइज को प्रॉपर आपको करना है। इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है उसमें क्या करना है, आपको एडी के ऊपर चलना है और पंजों को अपने घुटनों की तरफ खींचेंगे पूरी ताकत से और सीन में पूरा खिंचाव महसूस करेंगे। आप देखना कि जब आप सभी स्टूडेंट इस चीज़ को करेंगे तो आपके सीन निकल के जैसे थोड़ा सा बाहर की तरफ आएगी, थोड़ा सा खिंचाव महसूस होगा आपको और इसको प्रॉपर करना है आपको। हाथ पूरे ऊपर की तरफ खींचे हुए रहेंगे, पूरी बॉडी में खिंचाव महसूस होगा आपको और इसको प्रॉपर तरीके से आपको फॉलो करना है।
इसके बाद में ये तो नॉर्मल आपकी नहीं एक्सरसाइज रहेगी जो स्टार्टिंग में आपको मॉर्निंग में उठते करनी है। इसके बाद में थोड़े से हीट वर्कआउट है, वो भी आपको करना है, क्योंकि घर हम ग्राउंड में तो फिर भी रनिंग वगैरह कर लेते हैं, लेकिन घर पे रनिंग वगैरह इतना स्पेस नहीं रहता है और पास में हमारा पार्क वगैरह रहता है, इसमें भी इतना स्पेस नहीं रहता, इसलिए ये वर्कआउट्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अब इसमें आपको सिंपल अपने जो कोहनी है हाथ की, उसको घुटने के टच करना है। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि बॉडी झुका लेते हैं, जैसे कोहनी टच करने के लिए खुद भी नीचे झुक जाते हैं, कमर बिल्कुल सीधी रहेगी, सिर्फ पैर ऊपर उठेगा और घुटने को कोहनी के टच करना है इस तरह से, जिस तरह से आप मुझे देख रहे हैं, और प्रॉपर करना है, प्रॉपर फॉलो करना है इसको। ये वीडियो कंप्लीट बना गया है, इसको आप प्रॉपर फॉलो करें। इसमें कुछ भी एक्सरसाइज मैंने शॉर्ट में नहीं बताई है, कंप्लीट खुद करके बताई है वर्कआउट, और खुद मैंने इसको महसूस किया है कि इस एक्सरसाइज करने से कितना प्रेशर पड़ता है बॉडी पे, कितना हम नॉर्मल वे में कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही आपको भी एक्सरसाइज को फॉलो करना है। ये अगेन दोबारा मैंने एक सेट लिया है, क्योंकि मैंने जैसे मैंने आपको बताया है, आपको जस्ट अभी बताया मैंने आपको कि मैं खुद एक्सरसाइज को फील कर रहा हूँ, महसूस कर रहा हूँ कि स्टूडेंट नॉर्मल वे में कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग मैंने एक्सरसाइज बनाई है और स्टूडेंट को इसको फॉलो करना है। स्टूडेंट आराम से इसको देखते हुए कंप्लीट अगर जो अठारह मिनट का वर्कआउट है इसको करेंगे तो उनको काफ़ी अच्छा सा महसूस होगा और अब एक ऐसी फीलिंग आएगी हमने ज़रूर एक अच्छा वर्कआउट किया है। कंटिन्यू वर्कआउट चल रहा है, इसमें बीच में आप अपनी इच्छा के अनुसार रेस्ट भी कर सकते हैं। जैसे कोई भी स्टूडेंट्स क्या है कि रेगुलर नहीं कर पाते हैं तो बीच में तीस सेकंड का बीस सेकंड का ब्रेक भी दे सकते हैं और उसके बाद दोबारा अपना कंटिन्यू कर सकते हैं। और जिन स्टूडेंट्स को लगता है कि भाई एक्सरसाइज कम है, मतलब ये तो बिल्कुल नॉर्मल एक्सरसाइज है, वो इन सभी एक्सरसाइज के तीन तीन सेट कर सकता है, दो दो सेट तीन तीन सेट कर सकते हैं, तीन से ज़्यादा नहीं करने, लेकिन दो सेट तीन सेट कर सकते हैं आराम से। इसके बीच में जैसे बीच से बीच में मैं भी रिलैक्स ले रहा हूँ, जैसे साथ में आप लोग भी रिलैक्स ले सकते हैं। स्टूडेंट्स को ध्यान में रखते वीडियोस बनाए गए हैं, ये बात आपको पहले ही बताई गई है। और इसी तरह से आप आराम से बीच में अपना बीस सेकंड या तीस सेकंड रिलैक्स करके और एक्सरसाइज अगेन आगे बढ़ा सकते हैं। ये जंपिंग एक्सरसाइज है, इसमें आप देख रहे हो कि किस तरह से मैं जंप कर रहा हूँ। देखिए पंजे पे जंप हो रहा है, फिर एडी नीचे जा रही है, लेकिन एडी फ्लोर पे टच नहीं हो रही। फिर घुटने का मूवमेंट देखिए आप, और साथ में ही थाइज के वहाँ से भी मूवमेंट हो रहा है। इस तरह से आप जंप करेंगे तो आपके कभी लाइफ में पेन हो ही नहीं सकता। जो सीन पेन स्टूडेंट बोलते हैं कि हम फ्लोर पे जंप करेंगे तो हमारा पेन हो जाएगा या हमारे मतलब बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा तो हमें बहुत ज़्यादा पेन हो जाएगा सीन के अंदर, ऐसा कभी होगा ही नहीं। आप अगर प्रॉपर आप जंप करना सीख जाएंगे तो, जिस तरह से मैंने अभी आपको जंप करके दिखाया उस तरह से आप जंप करेंगे तो। इसके बाद में अगेन काफ़ी स्टूडेंट्स क्या है कि आपके पास में अगर पार्क वगैरह है तो उसमें जाके अपने आराम से रनिंग कर सकते हैं। जैसे दो दो राउंड निकाले, चार राउंड निकाले, अपने थोड़े स्पीड से भी स्टेप बाय स्टेप भी निकाल लिए तो वो कर सकते हैं। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट जैसे जिनको कोरोना का भय है, कोरोना का डर है, कोरोना का माहौल चल रहा है, जो स्टूडेंट ग्राउंड में नहीं जा सकते या पार्क में नहीं जा सकते, वो स्टूडेंट जिस तरह से मैं वर्कआउट कर रहा हूँ उस तरीके से अपने रूम में भी वर्कआउट कर सकते हैं।
इसीलिए मैंने मेरे चैनल में इसमें ऑनलाइन वर्कआउट और प्रॉपर होम वर्कआउट नाम रखा है कि आप आराम से जो मेरा ये वीडियो बनाया है इसमें यही नाम रखा गया है। तो इसीलिए रखा गया है कि जो स्टूडेंट बाहर नहीं जा सकते या कोरोना के जैसे अभी क्या स्थिति बनती है कुछ पता नहीं है, कोरोना कितना फैलता है कुछ पता नहीं है, कितने भयावह स्थिति होती है इसकी कुछ ध्यान भी नहीं है। इसलिए मैंने ये प्रॉपर एक्सरसाइजेज आपके लिए अपलोड करी है, तो इसको आप आराम से होम वर्कआउट कर सकते हैं। अगर इस इन एक्सरसाइज को आप प्रॉपर करेंगे तो भी आपको काफ़ी ज़्यादा महसूस होगा कि आप थकावट महसूस करेंगे, काफ़ी ज़्यादा आपको स्ट्रेंथ डेवलप होगी और आपकी रनिंग में भी इम्प्रूवमेंट होगा। जिस तरह से मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ आप भी इनको कर सकते हैं। देखिए आराम से पैर को मूवमेंट करेंगे, पैर को ऊपर की तरफ उठाना है और इसी मूवमेंट के साथ में आपको एक्सरसाइज प्रॉपर करनी है जंप करते हुए। ये बिल्कुल स्टार्टिंग में जंप की एक्सरसाइज है और एक तरह से साइड रनिंग भी हो रही है और आपका देखो पैर की इसमें स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी आपकी थाइज की, क्योंकि इसको प्रो को पैर को पूरा ऊपर उठाना पड़ रहा है। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो आप देखेंगे इसके अंदर मैं रनिंग कर रहा हूँ, इसमें बैक रनिंग और फ्रंट रनिंग दोनों स्टार्ट हैं। कुछ स्टूडेंट क्या है फर्स्ट वे में देखते ही सोचते हैं कि यार यार ये तो क्या रनिंग है, ये तो नॉर्मल हो रहा है, ये कोई रनिंग होती है क्या। लेकिन मेरे कहने पे आप एक बार इसको अगर करेंगे तो आपकी जो प्रॉपर काल्फ है उसमें बहुत ही ज़्यादा खिंचाव महसूस होगा। और होम वर्कआउट में तो मेरे अकॉर्डिंग इतनी साइज नहीं रनिंग हो पाएगी। और कुछ स्टूडेंट करना चाहते हैं स्टैंड रनिंग वगैरह भी होती है, वो आने वाली स्टार्टिंग वीडियोज़ है प्रॉपर स्टार्टिंग, जैसे कि किसी स्टूडेंट का भी फिजिकल किया ही नहीं और वो जो फर्स्ट टाइम स्टूडेंट फिजिकल कर रहा है उसके लिए ये वर्कआउट है। जिन्होंने पहले फिजिकल कर रहे थे ग्राउंड में उनके लिए आगे अगेन नए वीडियोज आते जाएंगे, उनमें धीरे धीरे उनकी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग रनिंग वगैरह आती जाएगी। और फिर भी अगर कोई स्टूडेंट चाहता है कि मैं और हार्ड वर्कआउट करूँ तो आराम से वो ग्राउंड में जाके पास में उनके जो भी ग्राउंड लगता है उस पार्क में जाके आपने रनिंग कर सकता है और एक्सरसाइज को फॉलो कर सकता है रनिंग के बाद में, तो आपको बहुत ही अच्छा महसूस होगा। ये अगेन एक्सरसाइज वही एक्सरसाइज है। इसके अंदर आप देखना पहले मेरा ज़मीन पे फ्लोर पे पंजा टच हो रहा है और उसके बाद में एड़ी टच हो रही है। नहीं स्टूडेंट्स क्या करते हैं, पहले एड़ी टच करते हैं फ्लोर पे और उसके बाद पंजा टच करते हैं, जिससे कि उनके पेन होता है। देखिए बिल्कुल आराम से पैर टच कर रहा हूँ और स्पीड भी है, ऐसे नहीं कि बिल्कुल धीरे धीरे कर रहा हूँ, बिल्कुल जोर ही नहीं आ रहा। तो ये पूरा आप अगर इसको करेंगे तो इस सर्दी के अंदर भी आपके पसीने भी आ, आ जाएंगे आराम से, मतलब कि बहुत आपको बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं लगेगी, बिल्कुल हीट महसूस करोगे आप और आपके आराम से पसीना भी आ जाएगा। इसको आपको प्रॉपर करना है, थोड़ी सी जो स्टूडेंट स्पीड में कर सकता है उसको प्रॉपर स्पीड में भी करना है। ये देखिए दोबारा इसको क्रॉस पैर रखेंगे पीछे की तरफ और उसके बाद में अपना आराम से हम रनिंग करेंगे। ये साइड रनिंग है, साइड रनिंग बिल्कुल प्रॉपर साथ में चल रही है, बैक रनिंग भी चल रही है, स्ट्रेट रनिंग भी चल रही है, सभी एक्सरसाइज प्रॉपर साथ में चले जा रही है। इसको आपको प्रॉपर फॉलो करना है और पैर को ऊपर उठाना है।
ये देखिए आप प्रॉपर इसको करेंगे और प्रॉपर करते हुए इनको करना है आप। अब आगे देखेंगे कि एक्सरसाइज के अंदर आ, मैं प्रॉपर एक्सरसाइज बताते जा रहा हूँ आपको, इन सभी एक्सरसाइज को प्रॉपर आपको करना है। नेक्स्ट आप देखते जाइए, ये वीडियोज़ आपको काफ़ी पसंद आएंगे। फिर भी किसी स्टूडेंट को इश्यू रहता है, कोई प्रॉब्लम आती है तो वो मुझे कॉल कर सकता है। स्क्रीन पे आप सभी स्टूडेंट्स को मेरे नंबर दिखाई दे रहे होंगे, फिर भी मैं बोल के बता देता हूँ seven four two six nine two seven double one zero. और जो स्टूडेंट ग्राउंड में आ सकते हैं, अभी मेरे क्लासेस ऑन है, मैं ऑफलाइन भी फिजिकल करवा रहा हूँ, तो आप मेरे को आके भी ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे जयपुर में है ट्रेनिंग सेंटर जहाँ पर मैं ट्रेनिंग कराता हूँ, और जयपुर के अंदर दो सौ फुट बाईपास के पास में झोटवाड़ा के अंदर है, कालारवाड़ रोड रोड के ऊपर। तो वहाँ पर आके भी आप मुझे ऑफलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आप कुछ दिन अगर मेरे साथ क्लासेस ज्वाइन ऑफलाइन ज्वाइन कर लेंगे तो आपको और भी चीज़ें समझ में आएगी और आप सभी चीज़ों को प्रॉपर कर पाएंगे। अगेन आप सभी देख रहे हैं, और ये रनिंग का वीडियो मैंने बना रखा है, इसको आपको फॉलो करना है। फिर भी किसी स्टूडेंट को एक्सरसाइज समझ में नहीं आती है, कोई प्रॉब्लम आती है प्रॉपर किसी वर्कआउट को करने के अंदर, तो मुझे कॉल आराम से कर सकते हैं। अगेन आप इसको एक्सरसाइज ज़्यादा इजी ना समझें, जैसे जैसे आप क्लासेस बढ़ती जाएगी तो वर्कआउट और अगेन हार्ड होता जाएगा, और आप सभी स्टूडेंट्स को काफ़ी अच्छा लगेगा कि हमको होम वर्कआउट के थ्रू भी हम हमारे स्ट्रेंथ आराम से डेवलप कर सकते हैं और हमारी रनिंग इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, ऐसे कि फिजिकली प्रॉपर प्रिपरेशन कर सकते हैं कि होम वर्कआउट से भी। तो आप सभी स्टूडेंट्स को बने रहना है और कंटिन्यू अपनी प्रैक्टिस करते रहना है। इसमें आप देख रहे हैं प्रॉपर पैर को उठा ऊपर की तरफ घुटने को ऊपर उठाना है। कुछ स्टूडेंट क्या कहते हैं बिल्कुल घुटने को बिल्कुल नीचे उठाते नहीं है, पूरा प्रॉपर पैर को स्टेप्स लेते नहीं है। तो आपको प्रॉपर स्टेप्स लेने हैं, प्रॉपर स्टेप्स लेते हुए अपने एक्सरसाइज जंप के साथ एक्सरसाइज करनी है। ये देखिए जंप के साथ में, इसमें जंप के साथ रनिंग करनी है, इसलिए मैंने ये ग्लासेस का यूज़ लिया है। आप चाहें तो और कोई जो भी आपके सुविधा के अनुसार आप कोई और और चीज़ का भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है वो अब पेट की एक्सरसाइज है। इन पेट की एक्सरसाइज को आप प्रॉपर करना है। ये दोनों पैर देखिए, आप अगर ध्यान देखें तो आपको लगता है जैसे सिंगल पैर मूवमेंट कर रहा है, लेकिन इसी तरह से आपको भी प्रॉपर करना है। पंजे बाहर की तरफ निकले हुए रहेंगे, खींच के रखना है पंजों को बाहर की तरफ, और प्रॉपर हाथ अपने कमर के नीचे रहेंगे, और प्रॉपर एक घड़ी के पेंडुलम की तरह अपने पैरों को मूवमेंट करना है। जिस तरह से मेरे पैर मूवमेंट कर रहे हैं, घुटने बिल्कुल सीधे रहेंगे, ये देखिए आप, और नज़र आपके पंजों के ऊपर रहेगी बिल्कुल स्ट्रेट। और जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है इसके अंदर आप दोनों पैरों को सिंगल सिंगल मूवमेंट करेंगे, लेकिन वही पंजे बाहर की तरफ, घुटने बिल्कुल सीधे और स्ट्रेट स्ट्रेट वे के अंदर। इसमें आपको पेट को खिंचाव महसूस होगा। जिन स्टूडेंट के भी अगर ज़्यादा पेन होता है तो वो इसको कम कर सकते हैं, और जिन स्टूडेंट की स्ट्रेंथ डेवलप है, जो आप काफ़ी पहले से एक्सरसाइज कर रहे हैं, वो इसके थ्री थ्री सेट आराम से कर सकते हैं इजी वे के अंदर। और इसको अगर आप करेंगे तो मुझे एक सौ एक परसेंट पता है कि आपको काफ़ी बहुत ही अच्छा महसूस होगा।
नेक्स्ट एक्सरसाइज जो आप देखेंगे, इसके अंदर मैं अपने पैरों को फोल्ड कर रहा हूँ, बीच में जैसे 20 से 10 सेकंड का 5 सेकंड का रिलैक्स भी है, और पैरों को बिल्कुल ऊपर की तरफ उठा के और बॉडी को ऊपर उठाना है। जिस तरह देखो हाथ देखिए मेरे जैसे ऊपर जा रहे हैं। ये काफ़ी एडवांस एक्सरसाइज है। कुछ स्टूडेंट को प्रॉब्लम आती है, जैसे मान लो पेट मजबूत नहीं है, उनके अभी स्ट्रेंथ डेवलप नहीं है, तो वो इसको होल्ड भी रख सकते हैं। जैसे ऊपर उठ के 5 सेकंड 10 सेकंड होल्ड रखें, फिर लेट जाएँ, फिर इसको उठ के ऊपर होल्ड रखें, फिर लेट जाएँ, तो फिर आराम से जिस तरह से मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ उस तरह से आप भी लोग भी कर पाएंगे। अभी नेक्स्ट एक्सरसाइज मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बताने जा रहा हूँ। और अपने पैरों को फोल्ड करेंगे आप, और ये बीच में मैंने भी रिलैक्स लिया है, आप लोग भी रिलैक्स ले सकते हैं। बीच के अंदर 5 से 10 सेकंड रिलैक्स होगा, और उसके बाद में आप आराम से कमर के नीचे हाथ रखेंगे अपने, और कमर के नीचे हाथ रखते हुए पैरों को ऊपर उठा के ऊपर की तरफ खींचेंगे थोड़ा सा। ये आपके अपर एब्स के लिए है। आप आराम से अगर इसको करेंगे तो आपके जो चेस्ट के बिल्कुल नीचे एक प्रॉपर पार्ट, पेट का जो पार्ट होता है स्टमक, स्टमक का, उसके ऊपर आपके पेन होगा। और इसको थोड़ा सा आपको करना है। अगर किसी स्टूडेंट की प्रॉब्लम आती है तो वो उसको कम कर सकता है। जो स्टूडेंट प्रॉपर कर पा रहे हैं वो अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग आराम से इस एक्सरसाइज को प्रॉपर कर सकते हैं। लेकिन इससे आपके पेट में काफ़ी मजबूत होगा और काफ़ी खिंचाव महसूस होगा। जो स्टूडेंट्स में फैट ज़्यादा है उनके वेट का लॉस करने में भी काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है वो सभी स्टूडेंट्स नॉर्मल वे में करते रहते हैं। ये प्लेइंग की एक्सरसाइज है। इसके अंदर आपको बिल्कुल स्ट्रेट रहना है। काफ़ी स्टूडेंट क्या कहते हैं, कुछ स्टूडेंट क्या नीचे झुक जाते हैं, कुछ बीच में से ऊपर हो जाते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। बिल्कुल स्ट्रेट रहना है, बिल्कुल बॉडी नीचे से लेके पूरा ऊपर तक बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे और पूरा प्रेशर आपके पेट के ऊपर आना चाहिए। ऐसे नहीं आपके शोल्डर पे प्रेशर आ रहा हो, कहीं और प्रेशर आ रहा हो। और इससे आपके जो प्रॉपर हाथ, हाथों में प्रेशर, थोड़ा बहुत प्रेशर आएगा, इससे आपकी चिनअप के लिए और शॉर्ट फुट के लिए भी आपकी स्ट्रेंथ डेवलप होगी। और लास्ट में जैसे मैं विश्वास करता हूँ, काफ़ी नहीं कराया जाता, कहीं कहीं नहीं कराया जाता है, लेकिन मैं विश्वास करता हूँ कि हमको लास्ट में रिलैक्स की एक्सरसाइज भी करनी चाहिए। जिस तरह से हम प्रॉपर योगा पोजीशन में बैठेंगे और बॉडी को बिल्कुल रिलैक्स महसूस करना है, सांसों को पूरा अंदर लेना है, फिर होल्ड करना है और फिर बाहर की तरफ छोड़ना है। इस तरह से आप इसको प्रॉपर रिदम से करेंगे तो उस 5 से 10 सेकंड 15 सेकंड के अंदर ही आपको ऐसा लगे फील होगा जैसे आपने अभी तक कुछ किया ही नहीं और बॉडी बिल्कुल रिलैक्स महसूस होगी। अगेन आप सभी स्टूडेंट्स का मेरे यूट्यूब चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। मैं चाहता हूं कि आपके द्वारा बाकी जो अदर स्टूडेंट्स हैं जिन तक मेरा वीडियो नहीं पहुंच पा रहा है, उन स्टूडेंट्स को भी इस चीज़ का बेनिफिट मिले, जो कोरोना की वजह से काफ़ी स्टूडेंट ने मेहनत करी है और उनकी पूरी उन सभी की मेहनत अगर वो ग्राउंड पर रेगुलर नहीं रह पाएंगे तो ख़राब हो जाएगी। तो आप सभी स्टूडेंट्स उन तक भी मेरा वीडियो पहुँचाएँ।